PPNewsx 24 में आपका स्वागत है। खबर जनपद गाजीपुर से है, जहां कोरोना कोविड 19 की वैश्विक महामारी से इंसान तो इंसान, जानवर भी भोजन के लिए हो गए हैं परेशान। ऐसी स्थिति में जनपद गाजीपुर के सेवराई तहसील क्षेत्र के सतरामगंज बाजार स्थित एक युवा संगठन द्वारा, जो कि बहुत छोटा सा संगठन है, इंसान और जानवर दोनों के लिए भोजन की व्यवस्था करने में अपना अमूल्य योगदान देते हुए इंसानियत का परिचय दे रहे हैं। कोरोना कोविड 19 की वैश्विक महामारी से दिहाड़ी मजदूरों के सामने भोजन की समस्या तो उत्पन्न हो ही गई है, वहीं जानवर भी भोजन के लिए तरसने लगे हैं। ऐसी स्थिति में जनपद गाजीपुर के सेवराई तहसील क्षेत्र के एक छोटा सा संगठन जागृत युवा कल्याण समिति सतरामगंज बाजार के युवाओं द्वारा बहुत ही बड़ा कार्य ठान लिया गया है। मंगलवार को सैकड़ों बंदरों व कुत्तों को पका पकाया भोजन, फल व भिगोया गया चना आदि खिलाकर इंसानियत का संदेश दिया गया। समिति के सदस्य राजू कुमार जायसवाल ने बताया कि लगभग एक सप्ताह से अधिक से लॉकडाउन में दिहाड़ी मजदूरी करने वाले सतरामगंज बाजार के झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले सभी गरीबों को जनता व संगठन के सहयोग से प्रतिदिन चावल, दाल, सब्जी, फल आदि आवश्यक सामान वितरित किया जाता है, जिससे लॉकडाउन में दिहाड़ी मजदूरी करने वाले कोई भी लोग भूखा न रहने पाए। इस मौके पर संगठन के संजय गुप्ता, अरुण रौनियार, बिट्टू, राजू जायसवाल, मोनू युवराज, शोभू शोभनाथ जायसवाल उर्फ सुखू आदि लोगों का विशेष योगदान रहा। कोरोना कोविड 19 की वैश्विक महामारी में PPNewsx 24 अपने दर्शकों व समस्त देशवासियों से लॉकडाउन का अक्षरशः पालन करते हुए इस लड़ाई में भारत सरकार के निर्देशों का पालन करते हुए अपने घरों में रहने का अपील करता है। इंसानों और जानवरों को भोजन उपलब्ध कराने वाले इस छोटे से युवा जागरूक सेवा समिति के सदस्य अपने उद्देश्यों के बारे में क्या बताते हैं, आइए आप भी सुने।
आज बंदरों को आप लोग तो देख रहे हैं कि चना खिलाए।
हम लोग चना और सब्जी और का हालांकि राशन हम लोग कई दिनों से वितरण करने का काम कर रहे हैं।
मतलब किस संस्था के माध्यम से? अपने
जागरूक युवा कल्याण समिति और प्लस समस्त ग्रामीण क्षेत्र और बाजार के सहयोग द्वारा हम लोग आपस में मिलकर सब लोग कर रहे हैं।
तो बंदरों को खिलाने का क्या मतलब था?
बंदरों को खिलाने का तात्पर्य ये है हम लोग का भाई कि इसलिए ये लोग सब लोग अपने घर में क्लोज हो जा रहे हैं, इनके वजह से इन लोगों को कुछ मिल नहीं पा रहा है। इसके वजह से हम लोग को भी ये ये मन में जाएगा कि ये लोग भी तो भूखा रहते हैं, इसलिए हम लोग इन लोगों को आ, एक समिति बनाकर
और जो और जो लोग भूखे हैं उनके लिए आप लोग की संस्था क्या कर रही है?
हाँ उन लोगों के लिए हम लोग डेली राशन, सब्जी, चावल, तेल, बिस्कुट वगैरह वगैरह, दूध दूध सब वितरण कर चुके और करते चले गए, आगे चले जाएंगे।
PPNewsx 24 से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।